हेलो गाइज, आज की इस लेक्चर में हम लोग फिर से ट्वेंटी क्वेश्चंस कवर करेंगे general engineering का, और दो शिफ्ट का हमने कवर कर दिया है और तीसरा शिफ्ट का ये दूसरा पार्ट चल रहा है, क्योंकि ट्वेंटी क्वेश्चंस हमने लास्ट लेक्चर में ही कवर कर दिया था। तो आपका कोई भी ब्रांच हो, सिविल हो, इलेक्ट्रिकल हो, मैकेनिकल हो, माइनिंग हो या फिर ऑटोमोबाइल हो, तो आप इन सब लेक्चर्स को आसानी से देख सकते हैं, ताकि आपका जो general engineering का पोर्शन है वो कवर हो जाएगा अगर आप jssc je की कोई भी एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो junior engineer की या फिर माइनिंग व्हीकल इंस्पेक्टर की या फिर माइनिंग इंस्पेक्टर की या फिर मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर की, इन सब की किसी भी एग्ज़ाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपका आसानी से जो syllabus है वो कवर हो जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी ये क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। जो ऑनलाइन एग्जामिनेशंस हुआ था तो उसमें वेरियस शिफ्ट में, हालांकि दो शिफ्ट का हमने कवर कर दिया है। और इसमें से एटी क्वेश्चंस जो आता है वो आपका general engineering से रहता है, जिसमें civil, electrical and mechanical part तीनों कंबाइंड रहता है। और फोर्टी क्वेश्चन जो रहता है जो कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे सीजीएल या फिर CHSL lab assistant, TGT, PGT and जितनी भी ब्लॉक एग्रीकल्चर ऑफिसर, जितनी भी जनरल कंपटीशन की एग्जामिनेशंस है उन सब के लिए फोर्टी क्वेश्चंस के लिए अलग आपका प्लेलिस्ट मैंने जनरेट कर दिया है, तो वहाँ पर आप जा कर के देख सकते हैं। लेकिन जो general engineering का प्रिपरेशन करना चाहते हैं civil, electrical, mechanical, mining and automobile engineering के लिए, तो वो आसानी से one to eighty questions and eighty to forty, one twenty questions भी आसानी से देख सकते हैं। सब कुछ हमारे चैनल पे अवेलेबल है। तो चलिए अब हम लोग Per day की तरह ट्वेंटी क्वेश्चन फिर से स्टार्ट करते हैं और कवर करते हैं, क्योंकि अब एग्जामिनेशंस में काफ़ी टाइम नहीं रह गया है, क्योंकि उम्मीद है अप्रैल फर्स्ट वीक से जितनी भी वैकेंसी है सबका एडवर्टाइजमेंट आना स्टार्ट हो जाएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम लोग। फर्स्ट क्वेश्चन है, if F Y is the yield stress in steel and E S is the Young's modulus of elasticity of steel, then the maximum strain in tension reinforcement at failure should not be less than. तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, F Y by one point one five E S plus zero point double zero two. तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, तभी आप टिक आउट कर सकेंगे, अदरवाइज स्किप करना पड़ेगा आपको।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इजी क्वेश्चन भी है। The Los Angeles test for coarse aggregate is used to find its abrasion value. तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन सी हो जाएगा, क्योंकि जो लॉस एंजलस हम लोग इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं वो किसके लिए यूज करते हैं, एब्रेशन वैल्यू टेस्ट करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, based on the location and function the roads in India are classified into. तो टोटल तो बारह कैटेगरीज होता है, लेकिन इसमें ऑप्शंस नहीं दिया गया है, तो पांच कैटेगरी आपका जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि मेनली जो डिवाइडेड डिवाइड किया गया है ए के उपाध्याय बुक में आप देखेंगे या फिर आपका जो एस के खन्ना बुक है वो उसमें आप देखेंगे तो मेनली जो डिवाइड किया गया है वो फाइव कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, next question, the function of adding gypsum in the manufacture of ordinary Portland cement is. तो जिप्सम क्या करता है कि क्विक सेटिंग से ये प्रिवेंट करता है, मीन्स जल्दी सेट ना हो जाए सीमेंट, इसलिए इसको रोकता है, सेटिंग टाइम को प्रिवेंट करता है, मीन्स सेटिंग टाइम को ये घटा देता है, सॉरी सेटिंग टाइम को सेटिंग टाइम को ये बढ़ा देता है। क्योंकि जिप्सम का मतलब ही होता है कि अगर हम लोग जिप्सम डाल रहे हैं तो ऐसा नहीं कि डाले वाटर के कांटेक्ट में गया और ये जमना स्टार्ट हो गया, तब तो फिर हम अच्छे से एडमिक्सचर को मिक्स भी नहीं कर पाएंगे और वो क्या हो जाएगा, जम जाएगा। तो इसका जो मेन वर्क होता है to prevent flash setting of cement. तो आपको समझ में आ गया कि जिप्सम का जो वर्क होता है ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट में वो सेटिंग टाइम को बढ़ा देता है। अगर सेटिंग टाइम को बढ़ाएगा तो अगर दस मिनट का काम हम लोग को करना है तो मीन्स अगर बीस मिनट में भी हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, उसके बाद भी हम उसमें उसको यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the uniformity coefficient of filter media in a rapid sand filter varies from. ये भी क्वेश्चन बहुत ईजी है, ये वन पॉइंट टू से वन पॉइंट एट के रेंज में होता है। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन डी हो जाएगा। Next question, the device which works on the principle that the sudden change of direction of gas stream separates the dust particles is called as. तो आपको एक चीज़ बतला देता हूँ, इसके बाद इसका आंसर मैं बतलाऊंगा कि अप्रॉक्स ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस जो है वो हर एक ब्रांच से पूछा गया। अब तक जो हम लोग पढ़ रहे थे वो सिविल से ही मैक्सिमम क्वेश्चंस था। अब जो स्टार्ट हुआ है यो ये जो है तो ये आपका बीच बीच में कहीं पर मैकेनिकल पार्ट आ जाता है, कहीं पर इलेक्ट्रिकल पार्ट आ जाता है और कहीं पर फिर से सिविल भी आ जाता है। तो क्वेश्चन फिर से एक बार देख लेते हैं हम लोग। The device which works on the principle that the sudden change of direction of gas stream separates the dust particle is called lower collector. तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन बी हो जाएगा, लोअर कलेक्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, sedimentation analysis for a soil mass will be considered when soil particle size is less than, ये इजी क्वेश्चन है, 75 microns. Next, invert of the sewer means inside bottom of the sewer. तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन डी हो जाएगा आपका, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the precipitation caused by natural rising of warmer lighter air in colder dense surrounding is known as convective precipitation. तो प्रिसिपिटेशन जो है वो आपका मेनली तीन टाइप से होता है, एक ओरोग्राफिक, एक कन्वेक्टिव, एक साइक्लोनिक प्रिसिपिटेशन। तो सबका अलग-अलग क्राइटेरिया होता है। तो यहाँ पर जो पूछा गया है बाय नेचुरल राइजिंग, तो नेचुरल राइजिंग से जो भी, अ, warmer lighter air in colder dense surrounding में होता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कन्वेक्टिव प्रिसिपिटेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per the Bureau of Indian Standard burnt clay bricks are classified based on their minimum average compressive strength as 11th class. 11 class में इसको डिवाइड किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following causes for the moving system of the instrument to move from its zero is deflecting force. इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the starting torque of capacitor start capacitor run motors is 3 times the full load torque. तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चंस इलेक्ट्रिकल पार्ट से ये भी क्वेश्चंस है, the term coulomb which is a fundamental unit of charge is defined in terms of ampere by counting the total charge that passes through an arbitrary cross section of a wire during an interval of 1 second. तो अगर कोई भी कूलम पर सेकेंड कोई भी चीज़, अम, से पास हो रहा है, अ, कोई भी वायर है उससे कूलम पर सेकेंड, अ, काउंट किया जा रहा है तो वो क्या होगा, क्योंकि I ampere I is equal to क्या होता है, Q by Q by T होता है। तो एक minute, I is equal to Q by T होता है। तो जब I is equal to Q by T होता है तो क्यू क्या है, चार्ज है हमारा, तो चार्ज का यूनिट क्या होता है, कूलम, और टाइम का यूनिट क्या होता है, सेकंड। तो कूलम पर सेकंड यहाँ पर बोला इंटरवल ऑफ वन सेकेंड, और यहाँ पर क्या बोला है, कूलम यूनिट जो है वो charge define in terms of ampere. तो इसका करेक्ट आंसर जो है, और कूलम पर सेकंड क्या होता है, एम्पियर होता है। और चार आपका जो करंट है इलेक्ट्रिक करंट, उसका भी यूनिट एम्पियर होता है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in an ideal transformer the two coils are purely inductive. तो आइडियल ट्रांसफार्मर में जो कॉयल होता है वो प्योरली इंडक्टिव होता है। इस टाइप का एक क्वेश्चंस हर एक शिफ्ट में पूछा गया है, और इसमें जितना भी क्वेश्चंस है सबका लेवल जो है वो ये शिफ्ट में थोड़ा मॉडरेट है, क्योंकि आप भी देख रहे होंगे अभी तक आपने जितना भी शिफ्ट किया है तो दो शिफ्ट का मैंने ऑलरेडी करवा चुका है, तो उसमें थोड़ा इजी क्वेश्चन था। और थर्ड एंड फोर्थ का जो शिफ्ट है नवंबर का वो थोड़ा टफ है, जनरल इंजीनियरिंग का जो पार्ट है उसका, और बाकी ब्रांच पेपर जो है उसका बहुत इजी है। तो द गिवन सिग्नल इज, तो यहाँ पर सिग्नल दिया गया है वो एक्सपोनेंशियल है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, arcing contacts of a circuit breaker is made by using copper tungsten alloy. तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन ए हो जाएगा। आर्किंग कॉन्टैक्ट्स जो होता है सर्किट ब्रेकर का, तो वो कैसे बनाया जाता है, कॉपर और टंगस्टन का एलॉय होता है, उसी से बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डी मल्टीप्लेक्सर सर्किट इज, तो डी मल्टीप्लेक्सर सर्किट जो होता है वो एक decoder circuit with enable input होता है, जिसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। इसमें से फिगर दिया गया है और उसमें बतलाना है the correct frequency domain representation of a given component is, तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन डी हो जाएगा, V is equal to one by J omega C.
तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन डी हो जाएगा, V is equal to one by J omega C into I. और दो क्वेश्चंस बचा हुआ है, इसको भी कर लेते हैं। तो अभी तक अगर जो क्वेश्चंस हमने कराया है वो वाला अभी तक आपने नहीं देखा है प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस, क्योंकि जो इससे पहले एग्जामिनेशंस हुआ था ऑफलाइन का वो भी क्वेश्चंस हम करवाएंगे। और इससे पहले जब जेई का एग्जामिनेशंस हुआ था 2013, 14, 15 में जब भी हुआ था तो उसका भी क्वेश्चंस हमने प्लेलिस्ट में कवर करा दिया है, दो पार्ट में होगा, आप जा कर के आसानी से देख सकते हैं। और आगे भी जितनी भी ब्रांच पेपर होगी वो भी मैं कवर कराऊंगा। इस सिविल का 4 शिफ्ट में हुआ था, तो ऑलमोस्ट हम लोग अब जो है वो चौथा शिफ्ट का कवर करेंगे, क्योंकि 40 क्वेश्चंस हो गया है। तो कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी जल्दी कवर करा दें और इसके बाद फिर branch paper civil electrical mechanical का जो भी है वो हम लोग कवर करेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है for which type of instrument is the given symbol used. तो इसका करेक्ट आंसर है इलेक्ट्रोडायनेमिक क्योटिएंट इंस्ट्रूमेंट। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ये जो इंस्ट्रूमेंट है इसके बारे में पूछा जा रहा है किस टाइप का इंस्ट्रूमेंट है। इस टाइप का क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में पूछा गया है। लास्ट वन क्वेश्चन है हमारा, load duration curve is the plot between, load duration curve is the plot between. तो लोड ड्यूरेशन कर्व जो है वो किसके बीच प्लॉट किया जाता है, लोड ड्यूरेशन कर्व तो लोड एंड टाइम के बीच में प्लॉट किया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। तो 20 क्वेश्चंस हम लोगों का आज का जो कोटा है वो कवर हो गया है। और अभी तक आपने नहीं देखा है प्रीवियस ईयर का जितना भी क्वेश्चंस हमने कवर कराया है तो आप जा कर के देख सकते हैं प्लेलिस्ट में, सब आपको मिल जाएगा ए टू जेड जितना भी कवर किया है, क्योंकि इसी टाइप का क्वेश्चंस फिर से जो एग्जामिनेशंस होगा उसमें पूछा जाएगा। और मैं कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों के लिए टेस्ट सीरीज़ भी लाऊंगा और एकदम नॉमिनल चार्ज पे रहेगा टेस्ट सीरीज और हर एक सब्जेक्ट का रहेगा, और उतना आप पढ़ लेंगे तो आपका कंफर्म है जेई में सिलेक्शन हो जाएगा, श्योर है। मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि मैं जितना टेस्ट सीरीज़ में दूंगा और अगर उतना आप पढ़ लेंगे तो श्योर आपका सिलेक्शन हो जाएगा, और नहीं सिलेक्शन होगा तो इट मीन्स आप नहीं पढ़े होंगे, इसका मतलब यही होगा, क्योंकि उससे बाहर एक भी क्वेश्चंस नहीं आएगा जो ब्रांच पेपर रहेगा और जो सिविल का पार्ट रहेगा और मैकेनिकल का पार्ट रहेगा। तो उम्मीद है मैं बहुत जल्दी ये टेस्ट सीरीज आप लोगों को दूंगा और नॉमिनल चार्ज पे रहेगा। हालांकि यूट्यूब में भी मैं कवर करवाऊंगा, तो जो लोग यूट्यूब में कवर करना चाहेंगे वो यूट्यूब से देखेंगे, और जो लोग सॉफ्ट कॉपी लेना चाहेंगे उन लोगों को सॉफ्ट कॉपी भी दिया जाएगा, एकदम नॉमिनल चार्ज लिया जाएगा। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग ट्वेंटी क्वेश्चंस कवर करेंगे और उम्मीद है जल्द जल्द हम लोग कवर करेंगे। और जैसे ही कवर हो जाएगा पूरा जनरल इंजीनियरिंग तो फिर हम लोग ब्रांच पेपर कवर करेंगे।